भारत सरकार से प्राप्त गाइडलाइन के अनुसार शहर के 85 वार्डों में सीरो सर्वे होना है, जिसके अंतर्गत पहले चरण में 25 वार्डों का सर्वे के लिए चयन किया गया, जहां लॉटरी निकालकर इन वार्डों की चयन प्रक्रिया को पूरा किया गया। देखिए ये रिपोर्ट। लॉटरी प्रक्रिया संभागायुक्त कार्यालय में संपन्न कराई गई, जहां मंत्री तुलसी सिलावट, सांसद शंकर लालवानी, संभागायुक्त पवन कुमार शर्मा, कलेक्टर मनीष सिंह, निगमायुक्त प्रतिभा पाल और अपर आयुक्त भव्या मित्तल ने वार्डों की लॉटरी निकाली, जहां सीरो सर्वे के लिए लॉटरी सिस्टम के आधार पर 85 में से 25 वार्डों का चयन किया गया। वहीं लॉटरी निकलने के बाद चयनित 25 वार्डों के बच्चों की सैंपलिंग का कार्य किया जाएगा, जहां भारत सरकार द्वारा प्राप्त गाइडलाइन अनुसार वार्ड का चयन किया गया है।
देखिए, जिस प्रकार केंद्र की गाइडलाइन आई है उसी प्रकार प्रदेश सरकार ने सभी जिलों में सीरो सर्वे की गाइडलाइन दी है और उसी के अंदर जो सैंपलिंग हमें लेना है, खास करके 18 साल के कम बच्चों के। इंदौर में जो हमारी अगर जनसंख्या के मान देखें, उस मान से लगभग 8 लाख के आसपास हमारे 18 साल के कम के बच्चे हैं और इसमें रेंडमली सैंपलिंग करना है। और उसी के अंतर्गत आज हमारे जो कोविड के प्रभारी मंत्री हैं माननीय तुलसीराम सिलावट जी, उन्होंने इंदौर ज़िले के जो सैंपलिंग होना है, 25 वार्डों में जो सैंपलिंग होना है, तो उसके आज लॉटरी निकाली कि किस रेंडमली सैंपलिंग करेंगे और 25 वार्ड में लगभग 2000 के आसपास सैंपलिंग होगी बच्चों की। मैं आपके माध्यम से शहर की जनता से ये निवेदन करना चाहता हूँ कि ये बहुत ही एक महत्वपूर्ण सैंपलिंग है, सीरो सैंपलिंग। इसके माध्यम से हमें बच्चों में अगर कोई किसी प्रकार की बात आती है तो जानकारी आएगी, तो इसमें प्रशासन का, शासन का सहयोग करें और सैंपलिंग करने में हमारी मदद करें, क्योंकि सामान्य तौर पर बच्चों के सैंपलिंग में माताएं हिचकती हैं, पर मुझे लगता है हमारी माता बहनों को आगे आकर इसको करना चाहिए। वैसे जो सैंपलिंग हम जो करने वाले हैं, जो गाइडलाइन आई है केंद्र सरकार के माध्यम से, प्रदेश सरकार से, 1 से 6 साल के बच्चों की 10% करना है, लगभग 200 सैंपलिंग करेंगे। 6 साल से 9 साल के बच्चों की 400 सैंपलिंग करेंगे और 10 साल से लेकर 17 साल के बच्चों की 1400 सैंपलिंग करेंगे। इस प्रकार 2000 सैंपलिंग का टारगेट रखा है और मुझे अपेक्षा है कि जिस प्रकार माननीय मंत्री जी के नेतृत्व में कोरोना को हमने बहुत नियंत्रण करा है, पर अभी ये मान के चलना चाहिए कि कोरोना गया नहीं है, हमें उन सभी सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए जो इसके लिए आवश्यक हो।
निश्चित रूप से हमारे लोकप्रिय सांसद ShankarLalwani जी ने विस्तृत रूप से इसकी जानकारी दे दी। मैं भी इनके स्वर में स्वर मिलाकर उसको सम्मिलित करता हूँ, इनकी भावनाओं को अपनी भावनाओं को करता हूँ कि जो विस्तृत रूप से जानकारी दी है, जिस प्रकार से इंदौर के भाइयों और बहनों से अनुरोध है इसमें अधिक से अधिक, क्योंकि बच्चे हमारा राष्ट्र का भविष्य है, मध्य प्रदेश का भविष्य है, इसकी सैंपलिंग करना चाहिए।
लॉटरी में नंदानगर जोन क्षेत्र से 10 वार्ड और समस्त शेष 3 जोन में से 5-5 वार्ड का चयन किया गया है।
देखो, लास्ट टाइम जब इंदौर में सीरो सर्वे हमने किया था अगस्त माह के अंदर, तो उस समय भी 3 कैटेगरी हमने रखी थी, पुरुष, महिला और बच्चे। बच्चों के सैंपल लेने में समय लगा था, चूँकि उस समय कोरोना बहुत तेज़ी से नई बीमारी थी, तो लोगों के मन में एक डर भी था, तो बच्चों को लोग सैंपल देने में संकोच कर रहे थे। ज़्यादा घर हमें जाने पड़े लोगों को समझाने के लिए, और अंततः हम जो रिक्वायर्ड लगभग 2300 के करीब सैंपल हमें बच्चे के लेने थे। आपको याद होगा पिछले में हमारा टारगेट सैंपल ग्रुप था लगभग 7000 का, तो 2300, 2300, 2300 के करीब हमें सैंपल लेने थे। इस बार चूंकि सिर्फ बच्चों का कर रहे हैं, 17 साल और उससे कम उम्र, तो इस बार टारगेट ग्रुप कुल 1848 का है, जिसमें 1 से 6, 6 से 9 और 9 से 17 के बच्चे हैं। उम्मीद है कि अब लगभग बीमारी के साथ रहते हुए 1.5 साल हो गया है, लोगों में थोड़ा डर भी अब उसके प्रति कम होगा, सावधानी तो पूरी है, तो लोग तैयार होंगे, थोड़ा समझाना पड़ेगा।
सीरो सर्वे बेहतर तरीके से हो, इसके लिए करीब 40 टीमों का गठन किया गया है। इसमें स्वास्थ्य विभाग, नगर निगम और जिला प्रशासन के अधिकारी मौजूद रहेंगे।
केंद्र सरकार के इस संबंध में डायरेक्शन स्टेट गवर्नमेंट को आए थे। अभी अपर मुख्य सचिव महोदय सुलेमान सर अभी आए भी थे कुछ दिनों पहले, एक सप्ताह पहले, उनके द्वारा मीटिंग ली गई थी, उसमें भी निर्देश दिए गए थे। तो अभी 1 साल से लेकर के 18 साल तक के बच्चों के 3 अलग अलग कैटेगरी ली है, 1 से 6, 6 से 12, 12 से 18, और इनके सैंपलिंग कराई जाएगी। उसके लिए टीमें आज हमारे यहाँ CMHO इसको गठित कर रहे हैं। कुछ हम लोगों ने मेडिकल कॉलेज से लिया है, इसमें कुछ हमारे यहाँ के जो नर्सेज हैं उनको लगाया जा रहा है। इसमें 40 टीम बनाई जाएगी। जो स्टैटिस्टिकल आंकड़े गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भेजे हैं उसके तहत हम लोगों को लगभग 1800 सैंपल्स लेने हैं अलग अलग एज ग्रुप में, और वार्ड्स का भी रैंडम सैंपलिंग करने का बोला गया था उसमें। तो इसीलिए आज माननीय तुलसी सिलावट जी और सांसद जी, माननीय सांसद जी की उपस्थिति में लॉटरी निकाली गई थी, जिसमें कि 25 वार्ड एट रैंडम चयन किए गए हैं। उन 25 वार्डों में इस एज ग्रुप के लिए वर्किंग होगी। हम लोगों के पास पूरा डाटाबेस है। पिछले साल जो कोविड में सर्वे कराया गया था उस डाटा का उपयोग करके उससे रैंडम डाटा निकाल करके और उन घरों में जाएंगी टीमें हमारी और सैम्पलिंग करेगी।
टेस्टिंग के लिए अभी इसका जो मशीन है वो मेडिकल कॉलेज में नहीं है अभी, तो उसके लिए चोइथराम CHL और सेम से बातचीत चल रही है, डीन साहब कर रहे हैं उसमें, और उनको पेमेंट की बेसिस पे वहाँ से सैम्पलिंग जो होगी उसकी टेस्टिंग की जाएगी और इसका रिज़ल्ट की एनालिसिस जो है मेडिकल कॉलेज करेगा, डीन साहब करेंगे इसको। और उसके जैसी ही सैम्पलिंग वगैरह कार्रवाई पूरी हो जाएगी, मेरे ख्याल से विद इन ए वीक इसके रिजल्ट्स आ जाएंगे या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अप्रूवल लेके रिजल्ट घोषित हो जाएंगे।
शहर के 18 साल से कम आयु के बच्चों का सीरो सर्वे कराया जाएगा, जिसमें 25 वार्डों में बच्चों के ब्लड सैंपल लिए जाएंगे। इसके लिए एक ऐप बनाकर रैंडमली सर्वे किया जाएगा।
हमारे करीबन 8 से 10 लाख बच्चे हैं नगर निगम क्षेत्र में, तो उनका एक रिप्रेजेंटेटिव सैंपल 2000 का माना जा रहा है। तो हम 2000 बच्चों का सीरो सर्वे करेंगे। अभी हमने लॉटरी पद्धति से 85 वार्ड्स में से 25 वार्ड्स डिसाइड किए हैं, जहाँ पे हम करीबन 60 से 70 लोग को टच करेंगे। 1 से 6 साल के बच्चे, 7 से 14 साल के बच्चे और 14 से 17 साल के बच्चे, ये 3 ग्रुप्स में हम सर्वे करेंगे। सिर्फ 25 वार्ड्स में सर्वे किया जाएगा। नेक्स्ट वीक में मंडे ट्यूसडे में सभी टीम्स की ट्रेनिंग होगी। हमारे 60 टीम्स तैयार हैं। उनकी ट्रेनिंग के बाद 5 से 6 दिनों में हम ये सर्वे पूरा करेंगे।
कुल मिलाकर देखा जाए तो अब बच्चों को कोरोना की तीसरी घातक लहर से बचाने के लिए अब प्रशासन ने अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं। Bureau report, MP news, Indore.